हेलो सुरेंट्स मैं रवी रेंजन आप लोग का स्वाज़त करता हूं मैंनेजमेंस हिंदी में जो आपको प्रवाइट करता है चटी से बारवी कक्षा तक के सब वीश्यों के और यहां ऐसा कुछ मिलें यहां आपको मिलेवाला है बेस्ट क्वालिट कंटेंट कंटेंट और इसके लिए आपको कोई चार्ज भी नहीं पे करना इसे अची बात के साथ करते हैं सेशन को स्टार्ट तो आज हम पढ़ने वाले हैं बहुंपर चैप्टर जो कि नौवी कख्षा का part 2 है इसके हम कर रहे हैं most important question और यहां पर हम मोच्ट इंपर इंपर आज चुके हैं और इस से पहले हम part 1 और पार्ट दो खतम कर चुके हैं तो वह उसको आपने देखा जरूर होगा उसको भी जरूर देख ले ना कि उसमें भी आपके बहुत ही ज्यादा इंपोर्टन कोशन है जो आपके इंग पॉइंट और यहां पर हम देखते हैं आज के सबसे परसंद नंबर 17 पर आ गए हैं इससे पहले के सोला कोशन हम पहले दो पार्ट में कंप्लीट कर चुके हैं और आज हम सत्रुए कोशन से स्टार्ट कर रहे हैं तो यहां हमारे पास अ एक हवाए 12 ठीक है इसको अगर मैं तोड़ने का मतलब क्या होता है इस तरह के से हम यह करते हैं वह दो से किया तो तीन आया और तीन से किया तो एक आया यानि इस बारा के जो गुड़न खंड आ रहे हैं वह यह आ रहे हैं दो गुने दो गुने तीन यानि हमने इस बारा को तोड तोड कर Шोटे भागों में कर दिया है कि जिनको वापस गुणा करके ये भी लाए जा सकते हैं चलो भू ठीक है ये तो simple सा हो गया फिलाल हमें किण करना है इसक को तोड तोड के लिखता है यह यहाँ uted कि यृसे कि दो छोड़ा सा खतरनाक इसमें 20 एभी चलो भी यह इसमें आपको देखना है कि common क्या रहा है common का मतलब क्या है ऐसी चीज जो दोनों में सेम है अब सेम कैसे हैं तो हम यहां पर देख सकते हैं अच्छा है तो यहां आमने लिखा है बीस नहीं भी लिखा है को फिर से में हमारा दी से भी कौश्शन भी पढ़ना पड़ेगा यहां पर देखें क्या चीज़ common है मतलब सें हैं और 20 का मतलब क्या होता है तो 20 का मतलब होता है 5 तो यहां पर तो Cया को हमने इसमें से common ले अब यहाँ पर क्या प्या बछा इसका पांश बाहर आगा झा मै reco में यहां पर बीस में से एक पांच बाहर आ गया मतलब बचा क्या बीस का मतलब होता है पांच गुने से चार तो इसमें से पांच को बाहर ले लिए तो चार बचा है तो भए लिखा हमने चार है हमने बाहर ले लिए बचा सिर्फ भी मतलब यहां हम देख पा रहे हैं इस पांच एक अवर माइनिस बीस इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं अच्छा यहां पर देखे क्या यह दो अलग अलग गुणन खंड में आ गए हैं तो यहां बिलकुल आ गए हैं यानि इसी च आख दिखोंगे तो भी ठीक है को हुई नहीं अगते हैं और यह चीज यहां पर हो रहे हैं और यह इसका पहला आउसर आ गया जिसको आन्सर इस यह आंसर ड़े दो इसका सक्कृ्ण अट लेजे प्र तान्हे रहते हैं तो हम देख सकते हैं तिससे मदेख constructionion Gabby और सफाइश की जरुएंस लिएच होँ पहले चाथिस एक गात्तीन वि-स में शाट स्टी आशोफ नियूजद्वि यह जए वाईवाई यह कि इसमें से भी हम सीद्टन थरह उद्धेश हैं कोमन आ निकाल सकते हैं यां यह दोनों के चाहिछ बहुत से हैं पर निक्स केज़से हैं उनके इस इसे बिबदर और एलैबरेट करते हैं और एक्सपैंड करके लिए जिसे और ज्यादा आपको समझ में थैक हैं तो यहां पर मैं देखता हूँ 36 को लिखता हूं छे गुने 6 और गुने में एक ही हाथ 3 इसको मैं 3 ए लिख सकता हूं ठीक है और गुने में पाइद लेखे जिने शुक्ति बात किया और यहां पर यहां पर क्या रहा है यहां रहारे में plat ather यहां और यहां पर भी एक खे को मैं तोड के तीन इन दो लिख सकता हूं आपंधा करते हैं कोई दिक्कत नहीं है तोड़ के लिखने के बाद अभ देखते हैं क्या के चीज़ सेम हैं दोनमें तो यहां पर यहां पर यह जो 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 चीज़े same होंगा हो गई, उसको एक तरफ ले लेते हैं, ठीक है, कैसे लेंगा, बचा यहां पर तीन बचा है, तो तीन लिखा हमने, सब्सक्राइब क्या है तो कुके हो गया तnahर ठीक है अब देखना आपको देखने हैं इक की घातeven है कि क्या है दो है टो है दो दोनों में से क्या हैं एक है व्हार डो मतलब यह तो इस पो बहुरा कर सकते शहुत्क कर दिया इसरिकन देखेंगे वहाई पंचे साट होता है यहां पाँच आगया तो आपको क्या करना है यहां से डायरेक्ट करना है इतना एक्स्प्रेइन करना ही जूरूत नहीं है ठीक है और अगर confusion होती है तो explain कर दो कोई दिकत नहीं नंबर थोड़ी कटिंग इसके यह भी इस तरह से तोड़ के लिख सकते हो तो आपका अंसर एक्जेक्ट हैगा ठीक है पस आपकी प्रैक्टिस के उपर है अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी तो आप यहां से डिरेक्ट यहां आ सक ना चाहूं तो ऐसे भी लिख सकता हूं 12 गुने में एक आवर गुने में बी और गुने में तीन ए माइनस पांच सी वह इस यह जो हमारे पास है इसके इतने यह टुकड़े में कर दिया है यह गुणन खंड आ गया है गुणा में अलग अलग खंड आ चुके हैं तो यह इस यहां की बात करते हैं यहां पर थार्ड पार्ट की बात करते हैं जिसमें हम देख पा रहे हैं पांच-ए और बी प्लसी और माइनस वे भई है साथ B और B plus C भई यहां पर हम देख सकते हैं क्या B plus C B plus C same है दोनों में इधर भी B plus C उप्लोस ला सकता है तो पही बिल्कुल आ सकता यह से महें नहीं लें वह से में इसको हम भाहर निकाल लेते हैं जो बाहर निकाल लिया है तो यहां पर सिर्फ अकेला पांच ए बचा है और यहां साथ भी बचा है वो लिख दिया अब आप देख सकते हैं दो टुकड़ों में बढ़िए यानि हमने इस संख्या जो यह पहले थी उसको हमने गुणनखंड कर दिया है दो टुकड़ों में बाट माइनस में आठ दो ए माइनस में तीन भी यह चीज़ आ गया ठीक है अब इसमें देखते हैं क्या कॉमन आ रहा है और क्या कॉमन नहीं आ रहा ठीक है तो यहां से मैं देखूं कुछ कॉमन दिखता है मैं दिख रहा है मैं क्या तो इसमें से हम देख सकते हैं सिर्फ दो कॉम कॉमन लेते हैं ठीक है और यहां क्या बचा यह बच गया 3 और दो एप्लस में 3 और यह आ जाएगा वर्ग माइनस में कि चार दो माइनसतीन भी चलो लो संपने से लिए नतरहर है क्या थे दो को's एस थेय। गॉब अगर यह से सेट तो चीन बचा इधा दो दो नीत चार बचा ठीक है क्या वही चीजा रखे को ने दो कौमन लिया तो तीन बचा और आठ के लिए चार बचा एक बाकि इस में से कुछन से हमने क्या सिखा तो हमारे पास कोई भी समीकन जो की खतरनाक सी भी आ रहे हैं कोई बात नहीं इसके गुड़नखंड कैसे करेंगे तो पहला अप्षन यह होता है कि आपकी कुछ अगे आते हैं जो कि मुश्टी आ भी जाते हैं क्योंकि कई बार होता है बार है यहां पर आपका आता है तो इस तरी के गलती नहीं करोगे क्या इसे होते हैं इसको देखने में बहुत दर लगता है कि भाइव बहुत खतरना कुशन है बट आप इसे करोगे अगर आपको थोड़ी भी नॉलेज़ जैसे आपने यह वीडियो देख लिए तो इसका मतल तो अब देखते हैं अगले कोश्चन में किस तरी के कुश्चन से और उसको स्टडी करते हैं अगले कुश्चन की बात करें तो यहां मैं देखा इसके अंदर इसमें भी एक्स माइनस वाई यह लेकिन इसकी घात तीन है इसकी घात एक ठीक है यानि इसके पास तीन है इसके पास एक ही है तो मैं इसमें से कॉमन ले सकता हूं तो बिल्कुल कॉमन ले सकते हैं तो यहां पर हमने इन दोनों में से जैसे मैं पहले कोश्चन को दुबारा से लिखता हूं यहां पर X-Y की घात तीन प्लस में तीन X का वर्ग Y और शाथ में X-Y चलो भी ठीक ही यह आ गया इन दोने में क्या चीज़ ते मा रहा है तो इसके पास एक सके पास तीन है लेकिन एक तो सेम है तो एक सेम लिख दिया ठीक है और उसके बात कहा जाई यहांपर एक एक्स है यहां 2 एकैस का वर्ग है ठीक है तो यहां पर से भी एकS को कामल हो आजसते हैं तो हमने 1 X को वी कामल ले लिए अब जो जो चीज़ बची है वह लिख लिए इसका एक बाहर आ गैए रिगा एक्स मैंनouv y का वर्ग बचा हुए vig फ्लस में यहां से क्या बाहर आता है नहीं नहीं हो ना यहां क्या बचा तो यहां से आ खिक है कि आस्कोर लेते हैं हम देख पार धेमें 13NY आ गया यह मैं तीन एक पार है तो एकस का स्क्वाइर प्लस में वाई का स्क्वाइर माइनस में दो एकस वाई यह आ रहा है मार पास ठीक है और इसकी बात करते हैं तो यह कितना है प्लस में तीन एकस वाई है इसको अगर मैं solve करता हूं तो क्या हमें मिल पा रहा है भई एकस माइनस में y x का वर्ग प्लस y का वर्ग और माइनस 2 x y और प्लस x y 3 x y मतलब क्या होगा भई माइनस 2 प्लस 3 एक ही बचेगा तो हमने यहाँ पर एक लिग दिया प्लस में x y आ गया बन भई तो यहांपर हम देख पारें एक दो तीन ये तीन टुकडों में बढ़ चुका है ये तो इसको हमने तीन को तोड़ दिया है और यही इसका गुणन खंड आ गया है तो जब सकते हो फिर हम आते हैं next question पे ऊके चालो भई अगले कुशिन की बात के तो यहां पर हमें देख रहे हैं इसके गुडण खंड करें इसके गुडण कैसे यहां पर हमने लिखा वहल में फ़ई दो एक्स माइनस में 3 का वर गा रहा है माइनस में 8 प्लस में 12 इसमें कुछ रेकट में यह बिना ब्रैकेट के हैं कुछ तो नहीं आ रहा है क्या तो यहां पर एक चीज देखें कि पाइसमें कुछ को मना रहा है तो यहां की मैं बात कर तो भी चार थीजी आ लेड़ा बारा चार दुनिया बतलो दो आजाएगा लेकिन माइनिस था तो प्लस आ गया ठीक है और यह प्लस का यह तो माइनिस आएगा और चार तीया बारा होता है तो माइनस तीन आ गया चलो यह चीज आ गए अब देखिए क्या कुछ कॉमन दिख रहा है वापको तो यहां अब तो कॉमन दिख रहा है कि जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर एक घात है यहां दो गात है यहां पर दो है यहां पर एक है तो इस एक को हम बाहर ले सकते हैं तो बहुत बाहर ले सकते हैं तो बहुत ले ले सब्सक्राइब टीकर बहुत है और यहां पर हम देख सकते हैं दो एकस माइनस मिंस एटीन और यहां पर दो एकस और माइनस तीन और माइनस चाल कितना होगा टीख में धुरूब यह हैं यह जागए यह चाहिए को सुलिष्ट 되지 होगा तो वही बात है इसको हमने इस तरह से तोड़के रख दिया है और आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि भई अगर आपको गुड़न खंट करना है तो आपको कॉमन लेना आना चाहिए कि आपके इसमें से देखोगे क्या के चीज़ उभेनिस्ट है कॉमन है और उसको यह वह फॉर्मुलेज हैं जो आपको पता होंगे जो आपने चैप्टर के स्टार्टिंग में पड़े थे जैसे कि मैने कॉनसर्ट वीडियो में बताया था कि भई फॉर्मुलेज सारे जो भी आपके पास है कि भई एफ्लस बी का होल स्क्वाइर क्या है और एफ प्लस बी कि उ путफ बैंक्यू मागे यह इतने और भी साथ में हमारे पास थे क्या वे एक यू प्लस भी क्यूड्स मिंगी ले क्यू माइस थ्री अबी सी नियू इतने तो यह इतने कि कर लेंगे याद और जब कर लोगे याद ना तो फिर कभी याद नहीं होगा और उस condition में यह फिर chapter हो भी नहीं पाएगा और यह chapter आपका बहुत ज्यादा करेगा और परिशान करेगा तो फिर क्या करना है वह जो चीज आपको परिशान करना करता है ना तो उससे कर लो दोस्ती अब उससे अगर आपने दोस्ती कर ली तो वह जिंदगी भर आपको परिशान नहीं करेगा और उसके साथ मज़ आएगा ठीक है तो बहुत करने का यही इसी टाइम में आप बहुपत से करिए दोस्ती और यहां अगर आपसे बहुपत से दोस्ती हो गई तो फिर समझ लो आपकी परेसानी ही खतम हो गई वह आखरी तक जब भी आपके सामने बहुपत जैसी चीज आती है तो आप बोलोगे नहीं यह तो अपना दोस्त है कोई दिक लिए इन फॉर्म्लेश को हमें याद करना है तभ यह कुछन बड़े अराम से हो पाएंगे ठीक है और क्या चीज था एक और चीज थी है सबकर थे इसमयुए एक सबके आंसर क्या या आपके बुक में और मैंने इक कॉंसरक्ट वीडियो में भी बता रखा है ठीक है और बह सारे आपके बुक में भी बिल्कुल पूरी लिष्ट में पूरे लिष्ट में एक सारी चीजे लिखी हुए ठीक है तो वहां से आप स्टेडी कर सकते हो क्योंकि यह वीडियो फिर लंबी हो जाएगी अगर मैं सारे इसको करता हूं और उसके बात करते हैं जो कि लिखा है प्लस में पांच और एक्स माइनस में छे यह चीज़े चलो इसके वैरे फ़िर है यहां पर यहां पर एक यह सब करना सा त्रइक है लेकन एक इस तरीके से यह आ तरीकल है तो आंसर आजाएगा जाएगा अब इसकेjakर्डि में देखो एक कितना यह पांच ब यह उसकी angle और मैं कहूँ कि इसका सॉलीशन क्या होगा तो पहले आएगा एक और अफ rap प्लस मैं एक साथ ठीक है ओल अभ सरव aust Share काहें मतलब यह जो सर्वğu समिक आये थी आपकी ठीकर इसका जो इसमें उप्यूपत हैं मतलब यूस्फूल है वह यूस कीजिए और उसके बाद अंसर निकाले तो वह इसमें तो यही वाला यूस्फूल था जिसका हम नेश्कर तो गान तो इसका स्क्रेंट एंडर फिर हम आते हैं तर मेरे केना किस तरह से हैं तरह करा देता और क्सेंऽ की लिए वाला शॵमाय बराबर है यह वह यह फिर दिया लेकिन 3x plus में 2 और 3x plus में 7 तो उस condition में क्या होगा तो पहले होता है एक्स का वर्ग और X क्या है 3x तो हमने लिखा 3x का वर्ग प्लस में फिर X है मतलव 3x आएगा ठीक है और A plus B A कितना है 2 और B कितना है 7 तो हमने लिखा वह दो प्लस में 7 ठीक है और सब्सक्रणेट में क्या एब तो साथ गुने में 2 अब इसको झाँ मेंफ कि तो तक्या हो जाएगा तीन कवर कितना होता है।9 होत है तुम्हें लातक सबस नोакс करए। है नो को सब्सक्राइब है तो हमारे पास थी जो हमारे पर बहुंपद उसको हम नसमें गुना किया और एक भुपद आपके समय आ चुका है ठीक है नौ स्क्वार 27 प्लस में चौदा यहां पर हमें अगर यह सर्वस्रमिक आती है तो इस कंडिशन से हम बहुत इसली इसको गुणा कर सकते हैं दन चलो ठीक है इसका आप स्किन सौट ले लो फिर हम आते हैं नेक्स थार्ड पार्ट पर ठीक है तो इसका मतलब होता है एक माइनस में बी कावर यह होता है अब यहां पर देखेंगा इन दोनों को आपस में गुना करोगे तो गुना कैसे कर रहे हैं तो यहीं फॉर्मला लगा देते हैं डायक्टली हो जाएगा क्यों गुना करने पर जाएं तो हम यहां पर करते हैं एक मतलब पांच कावर गाएगा माइनस में बी कावर मतलब इसी तरीके से सॉल्ड होगा कोई गुणा करने का चक्र नहीं डाक्ट हो गया इसके बार आए चोथे पार्ट में किस तरीके से होगा कि छोथे बात करें तो यहां है बइए साथ X क्लस में दो और साथ X माइनस में 3 यह चीज़ है यहाँ पर भी हम देख पा रहे हैं यह वाला समझ लो X है और यह वाला A यह X है और यह B है तो यहाँ पर इसके फॉर्मला भी इसमें डार्ट लाएगा भी X का वर्ग आएगा यह आ गया प्लस में भाई X आएगा और A प्लस भी होता है ठीक है और साथ में एक उने में भी होता है भाई यही फर्मुला था अभी थोड़ दिर पहले लिखा था हमने अब यहाँ पर देख पा रहे हैं 49 प्लस में X का वर्ग चलो भी ठीक है यहाँ आप हम देख पा रहे है सब्सक्राइब तो यहां धे पा रहे हैं जैसे हम ने स्कों आपस में गुना किया तो यह हमारा जो सर्विस इसको लगाया और लगाते के साथ यहांसर कोई दिक्कत नहीं आप इसको गुना करके दिखो गे तब से इमान सर आएगा ठीक है लेकिन तब इसे स्टब बढ़ जाएगा यह हम पर सौट कर तरीका और यह बड़े आसानी से तुरंति साल हो गया दन चलो भी ठीक है उसके बाद देखते हैं पांच्वे पार्ट पर पांच्वे पार्ट पर आते हैं तो पांच्वे पार्ट के लि तो यह पर यहां पर यह नहीं है यह का बटे पांच है वो तो चलो ठीक है चार बटे-5 लेकिन पहला तो वर्ग है अपने तो हम क्या करेंगे हम जो वर्ग दिया हुए उसका भी लगाएंगे क्योंकि इसने question में formula में यह कहा है कि ए है जो भी ए है उसका वर्ग लगाना है ठीक है तो हम भी यहाँ पर वही करेंगे तो एक वर्ग पे हमने लगाया वर्ग माइनस में चार बटे पांच है इस पर भी लगा दिया ठीक भी लगा दिया अब हम देख पारें वर्ग से वर्ग गुना होगा तो एक ही घात चार हो जाएगी और यहाँ चार चुक शूला और बटे में पच्चिस बढ़ी यह अंसर आ चुक है यहां पर ओके तो इसका भी स् क्या है कि अगले कुशन की बात करें तो यहां में दे रहा है सीधे गुणा किये बिना मत इसको सीधे गुणा नहीं करना ठीक है तो इसको करेंगा भई सर्व समीकाओं के द्वारा गुना करेंगे ठीक है सर्व समीकाओं के द्वारा इसको गुणा करते हैं और देखते हैं में किस तरिके से गुंद होता है तो यहां पर हमने देखा भई पहले में फर्ष्ट पे ए और यह मत रखा रिक सो दो को गुना करना है एक शो छे से तो वह इसने का है सीधे गुणा किये बिना निम लिखे ते गुणान फलो का मान ग्याद कीजिए करते हैं का मान ग्याद तो इसको क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या लिख सकते हैं भई इसको इसको हम लिख सकते हैं भई इसका फार्मूला था हमारे पास एक्स का वर्ग प्लस में एक्स और ए प्लस भी और प्लस में एबी वह यहीं फार्मूला था हमारे पास अब सी में हम इसमें क्या फार्मूला लगा सकते हैं तो यहां हम देखते हैं क्या वह सौ को सौ से गुना क्या मतलब हम इसके एक्स की ब तो हम x की जगह 100 लिखेंगे तो हमने यहां पर लिख दिया वहीं कि तो यह में अब यहां पर देखा जाए कि 100 का वर्ग क्या होता इसौध में क्या होता है 100 को सौ directly घूर गुणा में पड़ेगा यानि की 210 और जुड़ जाएगा इसके साथ और हम लिख सकते हैं इसको वह एक दो तीन चार जीड़ों के साथ अब गौण сразу और तर रहा है 구na तो गुणा करके यही आएगा तस जराइट सो जाएगा तो इसको हमने गुणा कैसे किया तो इसको उने 10 प्लस सौपलस में 200 में च्छे करके किया और उसको इस फॉर्मली में रखा अब पर रहाम से सौल कर लिए ओके चलो भी ठीक है इसका स्कून शॉट लिए अब आते हैं मैं सेकंड पार्ट पर दूसरे पार्ट को देखते हैं वह कुछिंग कैसे साल होगा चलो भई सेकंड की बात करते हैं तो यह हमारे पास है एक सो पांच कुन्हें में पिंचानवे हैं अब इसको मैं अगर सौल करता हूं तो कैसे कोगा तो भई इसको लिखा जा सकता है सौ मैं प्लस में पांच है Lawrence हू Chi confessed yeah we are 105 PG 최ehanlines 85 55-75 reason that's been donerika डिरे यहां पर हमने देखा वोगा ए-फ्लस-फी फ्रमुला क्या होता है वाई इप्लस-बी और इसका फर्मिला होता है हमारे पास क्या कवर माइनिस चलो भाए ठीक है आ गया अब यहां पर एंदेख पारेब यह की माइनास फक्राइब जीहमन मैं टीक है तो यहां पर ए है और यहां बीट है और इसको हम लिख देंगे क्या वैस्काल हम पांच यह miej अम यहां पर हम देख सकते हैं सबक्राइब कार के कितना खबता हैं तो िसके में फिर से चार जीरो लगें और यह पांच का वर्ग मतलब 25 हो गया वह यह हम इसमें से माइनस करें ठीक है अब इसमें से जैसे हम 10,000 मैं से 25 माइनस करें तो कितना आएगा 9,975 आएगा यह यह आएगा दस हजार में से 25 माइनस करें तो सब्सक्राइब हो गया हमें गुणा करने के टेंसर भी निवी ओके चलो में ठीक है इसका स्क्रीन शॉट लो और उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट पर नेक्स्ट हमारे पास क्या है तो यहां पर हम आते हैं थार्ड पार ठीक है तीसरे पार्ट को देखते हैं है यहां पर तीसरे पार्ट की बात करते हैं तो यह हमारा पास बानवे गुने में इस लिए इसको क्या लिख सकते तो इसको मैं लिखना चाहूं लिख सकता हूं 100-2 चाहिए लिख सकते हैं तो यहां पर हमने सो एक नंबर ऐसा फिक्स किया है जो कि जिसका वर्ग करना बहुत असान है थिक है यह चीज वर्ग करना बहुत असान है इसलिए हमने सो को लेके चलते बजा रहें ठीक है अब यहां पर हम देख पारें हैं यहां रहा है प्लस में आता है एक्स और यहां पर आता है जो भी ओर भी दे रहा है अगर जैसे कि यहां पर दोनों प्लस दे रुखे और यहां पर लाश्ट भी बहुत है पर यहीं फॉर्मला मैं वह लकिन फिलाल और कि यहां कि बात कर एह पलस में मतलब की माइनस आठ मायनस दू आ रहाएं ँदन अब कैसे सॉल्ट हो रहा हमने देखा मैं這一 MOM तर तर दृति यहां पर माइनसशच साद कि 1000 ऑजाएगा तेक है यहां के बात करें तो आठ दूर माइन इसको माइनिस से गुना करें दो प्लस आएगा तो यहां पर मैंने प्लस लिखा टिक है भई यहां पर देखें भई दस हजार में से 1000 गया तो क्या बचा 9000 बचा और 16 जोड़ दिया तो 9000 सोला आ गया तो भई इसमें हम लिख सकते हैं यहागिया 9000 सोला ठीक है और यही आंसर आ चुका है यह इसको जब मुझे गुना करना था तो हम इन्हें इसको गुना करे भी नहीं हमने इसको च्छोटे से फर्मॉले में रखा और बड़े अर इसके लिए और आते हैं नेक्स फूर्शन की बात करें तो यहां पर हमें देर रखा उपयुक्त सर्व समिकाउं का यूज करका मतलब क्या है इसमें भी आपको देख लेना कौन सा सुटेबल इसके अंदर सर्व समिकाएं लगने वाली है उसको हम यहां देखते हैं और इसमें प्लस में एक बटे आ रहे हैं और साथ में एक आवर्ग प्लस में एक बटे एक आवर्ग आ रहे हैं और एक चार प्लस में एक बटे एक चार आ रहे हैं यह हमारे पास आ गया अब इसको कैसे सॉल किया तो इसकी बात मैं करता हूं तो इसमें हमें जस्ट क्या करना है इसको पह यह लगाते हैं कोई दिक्कत नहीं तो यहां पर हमने गुना किया तो यह आ रहा एक और इसकी बात करते हैं तो एक बटे एक अवर्ग होगा चलो भी ठीक है और इसका मतलब जैसे मैं पूरे ब्रैक्ट में वर्ग लिख रहा हूं तो क्या मैं इसी को इस तरीके से लिख सकता ह सिर्फ यहां पर यहां पर पर वर्ग लिख दें भाध तो वह यह एक कवर एक ही होता है यानिहें इन दुन को गुना किया टो यह हमारे पास है चलो भाय यह लिख दिया एक यह पनाने है प्लस में एक वर्ग आगया और यह साथ में हैं एकировать चार अप्लसर एक बटे एक क्या है था यहां पर फिर से कर गुड़ कर गदें ऑफर करोगे तो क्या है तो कि आ यए आजाए का जाया गाए इन दोनों को गुंना करती है वर्ग का खर्ण होगा और माइनस में एक बटे एक के वर्ग का आपर गोगा जानों प्लस में बड़-ब घाठाइब फिर से सम में धेक पारे कियो डिया मायनेस भी मतलब यहां चार गहाथ है लेकिन ए माइनिस भी एक बार माइनिस एवर प्लस हैं तो इसमें भी same to same formula लगेगा और यह आ जागा एक इगाच 4 का वर गाएगा और माइनिस में एक बटे एक इगाच 4 का वर गाएगा ठीक है और इसको अगर मैं सॉल करता हूं तो चार दुनी 8 हो रहा है मतलब एक इगाच 8 हा रह है और यही इसका अंसर आगिया ठेक है इसका अंसर याज चुब्यार आपको देखना को देखके डरना नहीं कुशन में आपको देखना है क्या इसमें basically formula लग रहा है तो हमने देखा इन दोनों में तो लग रहा है माइन बहुत ब्लस भी same आगे चलते गए तो इसमें भी ल लेक्स्ट कोश्ण पर प्रम अच्छा इसी के साथ कोश्चन आज का समाप्त होता है आज हमने जो आज पाज में तीसरा पार्ट ले गाया थे इसमें हम नहीं को समापत करते हैं यहां पर कोशन से वह बहुत बहतरीन थे इस सब्सक्राइब उसके बात आपको बताना चानले में तो मैंने बेन चैनल के प्लाटफॉर्म है जो केज़री से लेका 12 थक के सब्चिच वीर इस आपर आपके लिए महुझूत कर बाता है ठीक है और वो भी फ्री ऑफ कोश्ट और इसमें कोई भी चार्ज नी जैसे देख से 100 प्रसेंट फ्री ओनलाइन एजुके प्लैटफॉर्म है तो यहां पर आप लोगों के लिए कुछ चीजे लॉंच की गई है मतलब यहां पर आपके सुविधाओं के लिए मैगनेट की जैनि ऐसा नहीं है कि आपको कोई एक वीडियो यहां मिलेगी कोई वहां मिलेगी आपको धूंड के खुद पढ़ना पड़ेगा नो हर चीज बिल्कुल अरेंज फ़र्म में यहां पर आपको प्रवाइड करवाई जा रही है चलो भी देखते हैं किस तरीक है तो यहां दे हिंदी मीडियम में तो आप हिंदी मीडियम पर क्लिक करोगे चलो ठीक है आप जैसे नौवी कक्षा में हो तो उसके बाद नौवी कक्षा को सब्सक्राइब कर सकते हो जैसे कि आपको सब्सक्राइब करना है तो मेरे सामने यहां वाशनाव लिखाए वाशनाव पर क्लिक करते आप देखोगे उसमें वीडियो की लिष्ट खुल जाएगी और वीडियो की लिष्ट में क्या क्या चीज होगी तो उस चैप्टर का सबसे पहले आपको मिलेगा पूरा वीडियो मतलब उसके कॉंसेट को बिल्कुल बारी की उसलेकर एडवांस लेवल तक हर चीज बिल्कुल बहतरीन दरीके साब को समझाए गई है कि आपको पूरे चैप्टर में कभी कोई दिक्कत ना हो उसके बाद क्या चीज़े तो उसके बाद पूरे एंसेट का सॉलीशन जिसमें कि उदारण प्रस्नावली और परिम्य को भी एक्स्विन ना चुटे उसके बाद आपको मिल्ने वाला है पूरे चैप्टर का फुल लिवाइज कर पाऊंगे जो कि आपके पूरे चैप्टर को बहुत ही बहतरी निता है क्योंकि आप भी चाहते हो एक्जाम के बहुत सी चीजें मिल रही है तो यानि अब आपको बाहर कहीं भी जाने की कोई जूरत नहीं कोई भी कोप पर चीज बिलकुल बेस्ट को आपको प्रोवाइड कर वाई जा रही है तो आप इसका फाइदा उठाई और वह कैसे तो यहां पर आपको जश्ट करना है इन के हिंदी मीडियम चैनल में सात्वी कक्षा से बार्वी किशागर तक के सब भी विश्यों के कंप्रीट वीडियो को यहां पर एवलेवल हैं जिनका फाइदा भाई आप तो उठाई रहे हो तो इन चीजों कोई भी जान पैचान में हैं जो इन कक्षाओं में पढ़ते हैं उनको यह चीज़े सजिस कीजिए जिससे उनको भी इन चीजों का फाइदा मिल पाएं तो इसी के साथ आपको कहने चाहते हूं अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक कीजिए निव है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहे हैं ओके बाहे तो इस दो ईु Jul earlier figure रहे हैं झाल मिल बड दावाश थीजों क्रते सेन को यह फिरी जए जए ऑाहे है झाल मिल झालीज खहते हैं अभल को आपको बाहे । झाल झाल